new questions and ideas. तो बच्चों, इस वीडियो में हम इस चैप्टर के, जिसका नाम है new questions and ideas, NCERT question answers discuss करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, describe the ways in which the Buddha tried to spread his message to the people. मतलब वो तरीके बताइए जिन तरीकों से महात्मा बुद्ध ने अपना मैसेज, अपना संदेश, अपनी टीचिंग्स लोगों तक पहुंचाई। तो हमें वो तरीके बताने हैं। तो क्या-क्या थे वो तरीके? So the first point is, Buddha tried to spread his message to the people by teaching in the ordinary language. जो वहाँ की ऑर्डिनरी लैंग्वेज थी, जो कॉमन लैंग्वेज थी, प्राकृत, उस लैंग्वेज में महात्मा बुद्ध ने अपने मैसेज को स्प्रेड किया। क्यों स्प्रेड किया? So that everybody could understand it, ताकि सब लोग इसको समझ सकें। तो पहला वेज या पहला वे या पहला तरीका क्या था? वो ये था कि महात्मा बुद्ध ने किसी संस्कृत या किसी दूसरी भाषा का इस्तेमाल नहीं किया। कॉमन पीपल की जो लैंग्वेज थी that was प्राकृत, तो प्राकृत में ही लोगों को अपना संदेश दिया, अपनी बात समझाई। ठीक है, तो साधारण भाषा, एकदम सिंपल भाषा, जो सब आम बोलचाल की भाषा थी उस वक्त, उस भाषा में लोगों को समझाया। एक बात तो ये। सेकंड पॉइंट देखो, he travelled on foot going from one place to another teaching people. तो वो पैदल चलते थे, एक जगह से दूसरी जगह जाते थे और लोगों को अपनी बातें सिखाते रहते थे, बुद्धिज्म का संदेश देते रहते थे। ठीक है, तो पैदल जाते रहते थे एक जगह से दूसरी जगह और लोगों को बुद्ध, जो उनका जो तौर तरीके थे, उनका जो रिलीजन था बुद्धिज़्म, उसकी टीचिंग्स देते रहते थे। ठीक है, पॉइंट नंबर थ्री देखो, he encouraged people to think for themselves rather than to simply accept what he said. उन्होंने लोगों को मोटिवेट किया, लोगों को समझाया कि भाई जो भी मैं आपको टीचिंग्स दे रहा हूँ, जो भी मैं आपको बातें बता रहा हूँ, या कोई आपको कुछ भी कहे, तो आपने उसको एज it is follow नहीं करना, आपने उसके बारे में सोचना है, अपनी बुद्धि और अपना विवेक इस्तेमाल करना है, अपने दिमाग से, अपने मन से सोचना है कि क्या ये बात सच में सही है या नहीं है। ठीक है, तो ऐसे इंसान नहीं बनना है कि किसी ने कुछ भी बोल दिया या मैंने आपको कुछ कहा और आपने एज it is उसको फॉलो कर लिया। नहीं, आप उस पर अपना विचार करो, अपना दिमाग लगाओ, अपनी बुद्धि विवेक से सोचो कि वो बात सही है या नहीं है। मतलब वो लोगों को विचारशील बनने पे, बनने के लिए इनकरेज कर रहे थे, मोटिवेट कर रहे थे। ठीक है, पॉइंट नंबर फोर क्या है? Buddha himself set an example to lead a simple life. और उन्होंने अपना संदेश जो है वो एक और तरीके से भी दिया, वो बड़े ही सिंपल तरीके से रहते थे। तो ये उन्होंने लोगों के सामने एक एग्जाम्पल रखा खुद का। वो सिंपल तरीके से जीते थे ताकि लोग उनको देखें, उनके लाइफ को समझें और उससे सीखें। तो इस तरीके से महात्मा बुद्ध ने अपना संदेश लोगों में पहुंचाया। नंबर एक, सिंपल लैंग्वेज में, जो कि प्राकृत थी। नंबर दो, वो एक जगह से दूसरी जगह जाते रहते थे, अपनी टीचिंग्स देते रहते थे। नंबर तीन, वो लोगों को थिंकर बनने के लिए मोटिवेट कर रहे थे कि आप सोचो, एज it is follow मत करो, ठीक है। और पॉइंट नंबर फोर, उन्होंने खुद सिंपल लाइफ जी और लोगों को उसके बारे में मोटिवेट किया, मतलब लोगों के सामने एक एग्जाम्पल रखा, ठीक है। ये हो गया हमारा पॉइंट। सेकंड क्वेश्चन जो है वो एक ट्रू फॉल्स है, मतलब उसमें ट्रू फॉल्स हैं ए बी सी डी और ई तक। तो पहला क्वेश्चन है, the Buddha encouraged animal sacrifices. क्या महात्मा बुद्ध ने बढ़ावा दिया एनिमल सेक्रीफाइसेस को, जानवरों की बलि देने वाली प्रथा को बढ़ावा दिया? बिल्कुल भी नहीं, वो तो अहिंसा को फॉलो करते थे, है ना। तो ये फॉल्स है, ये गलत है। B, Sarnath is important because it was a place where Buddha taught for the first time. बिल्कुल सही बात है, उन्होंने सबसे पहले अपना सबसे पहली स्पीच वहीं दी थी, वहाँ सबसे पहले आके उन्होंने सिखाया था, तो ये बात ट्रू है। फिर थर्ड स्टेटमेंट है, the Buddha taught that karma has no effect on our life. क्या बुद्ध ने हमें ये सिखाया है कि कर्म का हमारे जीवन पर कोई असर नहीं होता? ये गलत है, कर्म का सबके जीवन पर असर होता है, ठीक है। जो जैसा कर्म करेगा उसके जीवन पर वैसा असर पड़ेगा, ठीक है। तो ये statement Buddha taught that karma has no effect on our life, ये फॉल्स है, गलत है। फिर है D, Buddha attained enlightenment at Bodh Gaya. Buddha को इनलाइटमेंट यानी कि उनको जो ट्रू नॉलेज जो है, आत्मज्ञान की उन्हें जो प्राप्ति हुई है, वो बोध गया नाम की जगह पर हुई थी। ट्रू, बिल्कुल, उन्हें वहीं पे जो है ट्रू नॉलेज की प्राप्ति हुई थी। उसके बाद है E, Upanishadic thinkers believed that. Upanishadic thinker ये मानते थे कि Atman and Brahman were ultimately one, कि जो आत्मा है और जो ब्रह्म है वो एक है। बिल्कुल ये एक ही है। उपनिषदिक थिंकर यही मानते हैं कि एक आत्मा है और एक ब्रह्म है, और आत्म को, आत्मा को इस परब्रह्म परमेश्वर में मिल जाना है। तो ये ट्रू है, वो यही मानते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री है, what were the questions that Upanishadic thinkers wanted to answer. वो कौन से सवाल थे, वो कौन से क्वेश्चंस थे जिनके उत्तर उपनिषदिक थिंकर्स देना चाह रहे थे। उपनिषदिक जो थिंकर्स थे उनके मन में कई गहरे सवाल थे, वो बहुत सारी बातों के आंसर जानना चाह रहे थे, बहुत सारी बातों के आंसर देना चाह रहे थे, है ना। तो बस हमें यही बा, बात बतानी है कि उनमें क्या क्या उनके मन में क्या क्या जिज्ञासाएं थी, किन चीज़ों के वो आंसर देना चाह रहे थे, क्या वो जानना चाह रहे थे, ठीक है। तो पॉइंट नंबर वन है, some of them wanted to know about life after death. बहुत सारे उपनिषदिक थिंकर्स ये जानना चाह रहे थे कि भाई क्या होता है मृत्यु के बाद, लाइफ आफ्टर डेथ में क्या होता है, यानी कि जब मनुष्य जी रहा है उसके बाद उसकी मृत्यु होती है और उसके बाद वाले उसके जीवन में क्या घटित होता है, वो जीवन कैसा होता है, या जीवन होता है या नहीं होता है, या मनुष्य का मृत्यु के बाद होता क्या है, वो ये सब जानना चाह रहे थे। Point number two, some thinkers wanted to know why sacrifices should be performed.
और बहुत सारे थिंकर ऐसे थे, वो ये जानने की कोशिश कर रहे थे कि भाई ये जो सेक्रीफाइसेस हैं, ये जो धार्मिक रीति रिवाज हैं, ये रिचुअल्स हैं, यज्ञ हवन, ये सब ये सब क्यों किए जा रहे हैं, इनके पीछे क्या कारण है। उन्होंने प्रैक्टिकल रीजन जानने की कोशिश की, ठीक है, जानने की कोशिश की और जाने भी और लोगों को बताया भी, ठीक है। तो ये उन्होंने कोशिश की। थर्ड है, many of these thinkers felt that there was something permanent in the universe that would last even after death. और बहुत सारे थिंकर्स ऐसे थे जिन्होंने ये महसूस किया कि भाई मनुष्य की मृत्यु के बाद भी उसका कुछ अंश बचा रहता है, इस यूनिवर्स में, इस ब्रह्मांड में कुछ ना कुछ बचा रह जाता है, ठीक है। उन्होंने ये भी बताया कि एक आत्मन होता है और एक ब्रह्म होता है, तो आत्मन को ब्रह्म में मिल जाना होता है, ठीक है। तो ये सब उनकी कुछ बातें थी, उनके कुछ सवाल थे जो उन्होंने जाना, बहुत सारी बातें उन्होंने उन्होंने उपनिषदिक ग्रंथ लिखे और ये सब उन्होंने लोगों को बताया भी। तो ये हुआ हमारा आंसर। तो उपनिषदिक थिंकर्स क्या-क्या जानना चाह रहे थे? लाइफ आफ्टर डेथ के बारे में जानना चाह रहे थे, ठीक है। पॉइंट नंबर टू, वो सेक्रीफाइसेस क्यों होते हैं उसके बारे में जानना चाह रहे थे। और पॉइंट नंबर थ्री, बहुत सारे जो थिंकर्स हैं उन्होंने क्या महसूस किया कि भाई इस यूनिवर्स में कुछ ना कुछ परमानेंट रह जाता है मनुष्य की मृत्यु के बाद भी, ठीक है। ये तीन बातें आपको याद रखनी है। क्वेश्चन नंबर फोर पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है, what were the main teachings of Mahavira. तो जो महावीर स्वामी थे उनकी मेन टीचिंग्स कौन सी कौन सी थी? तो पॉइंट नंबर वन देखो बच्चों, those who wish to know the truth must leave their homes. Mahavir Swami ने यह बताया कि जिन लोगों को भी सत्य का ज्ञान करना है, जिनको भी ट्रू नॉलेज अटेन करनी है, जिनको भी इनलाइटमेंट, आत्मज्ञान जिसे हम बोलते हैं, अटेन करना है, उसको, उसको पाना है, तो उन लोगों को अपना घर छोड़ना होगा। क्यों? क्योंकि घर में रहते हुए सारी सुख सुविधाओं में मनुष्य को जीवन के सत्य का ज्ञान नहीं होता। तो ये उनकी एक टीचिंग थी। पॉइंट नंबर टू है, they must not hurt or kill any other living being as life is dear to all. तो जैन मुनि ने ये बताया कि हमें किसी को भी हर्ट नहीं करना, किसी को भी चोट नहीं पहुंचानी, किसी को भी मारना नहीं है। क्यों? क्योंकि सबको अपना अपना जीवन बहुत प्रिय है, सबको अपना जीवन बहुत प्यारा लगता है, ठीक है। आप किसी भी छोटे जीव को या किसी भी कैसे भी जीव को आप जब मारने के लिए दौड़ेंगे तो वो जीव अपनी जान बचाने के लिए भागेगा। क्यों? क्योंकि अपना जीवन सबको प्यारा लगता है, राइट। तो यानी कि उन्होंने अहिंसा पर बहुत ज़्यादा जोर दिया। थर्ड पॉइंट है, they must lead very simple life. मनुष्यों को अपना जो जीवन है वो एक बड़ा साधारण तरीके से जीना चाहिए, एक सिंपल लाइफ सब जिए। Point number four, they must be absolutely honest. ईमानदार होना चाहिए मनुष्य को, ठीक है, ईमानदारी से अपना जीवन जिए। Point number five, they must observe celibacy. और उनको क्या फॉलो करना है? उनको सेलिबेसी, ब्रह्मचर्य फॉलो करना है। यानी कि ब्रह्मचर्य के कुछ नियम होते हैं, सुबह जल्दी उठो, कुछ योग ध्यान प्राणायाम करो, ठीक है, और एक खाने के लिए भी संतुलित आहार खाओ, ज़रूरत से ज़्यादा मत खाओ, ठीक है। तो इस तरीके से ब्रह्मचर्य के शुरू से आखिर तक कुछ नियम होते हैं जो सुबह शुरू होते हैं, रात तक चलते हैं और मनुष्य के जीवन पर्यंत चलते हैं, ठीक है, वो उनको फॉलो करने होते हैं। तो ये टीचिंग्स थी किनकी, महावीर स्वामी की। क्वेश्चन नंबर फाइव पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव है, why do you think Anagha's mother wanted her to know the story of Buddha. आपने चैप्टर में देखा होगा, जब चैप्टर आपका शुरू हुआ था तो उसमें ये चैप्टर एक बच्ची की एक छोटी सी कहानी से शुरू होता है। बच्ची जो है अनघा नाम की बच्ची है जो कि अपने स्कूल ट्रिप पे जा रही है। तो उसकी माँ कहती है कि जहाँ तुम जा रही हो वहाँ तुम जाकर सारनाथ को भी देखना, ठीक है। यानी कि बच्चे की अनघा की जो मदर है वो बच्चे के टीचर से जो है रिक्वेस्ट करती है कि इन्हें बुद्ध के बारे में तो बताना ही, बुद्ध की टीचिंग भी बताना सारी, और सारनाथ भी लेके जाना। तो बच्चे की माँ ऐसा क्यों चाह रही है कि बच्चा जो है वो बुद्ध के बारे में जाने, तो वो क्या वैल्यूज़, महात्मा बुद्ध के जीवन की क्या वैल्यूज़ हैं जो वो अपने बच्चे को देना चाह रही है। पॉइंट नंबर वन देखो, Anagha's mother wanted her to know the story of Buddha because she was going on a school trip to Varanasi. तो पहली चीज़ तो यही थी कि वो स्कूल ट्रिप में जा रही थी, वाराणसी की तरफ जा रही थी, ठीक है। दूसरा पॉइंट देखो, near Sarnath Varanasi is closely connected, है ना, सारनाथ <clears throat> के पास जो है वाराणसी लगता है, क्लोजली कनेक्टेड है to the life of Buddha, जो कि महात्मा बुद्ध के जीवन से जुड़ा हुआ है, उनकी लाइफ से क्लोजली कनेक्टेड है। Buddha taught the people for the first time at Sarnath. तो सारनाथ में महात्मा बुद्ध ने अपना पहला जो है फर्स्ट टीचिंग उन्होंने दी थी सारनाथ में, जब उन्हें नॉलेज इनलाइटमेंट अटेन हुआ उसके बाद पहला भाषण उन्होंने अपना कहाँ दिया था, सारनाथ में। So she wanted her to know the story of Buddha, founder of Buddhism, the greatest teacher and ancient, greatest teacher of ancient time. तो उन्होंने यही कहा कि भाई तुम बुद्ध की स्टोरी को जानो, जो कि एंशिएंट इंडिया के एक बहुत ही महान टीचर थे और जिन्होंने इस नए धर्म की स्थापना की थी, एक नया धर्म बनाया था, धर्म का नाम था बुद्धिज्म। थर्ड पॉइंट है, she wanted her to take some lessons and learnings from the life of Buddha. बच्चे की माँ, अनघा की माँ ये चाह रही थी कि महात्मा बुद्ध के जीवन से और महात्मा बुद्ध की कुछ टीचिंग्स मेरे बच्चे को भी मिले। जब हम महात्मा बुद्ध के बारे में पढ़ते हैं तो हमारी एक ये भी एक हमारा ऑब्जेक्टिव रहता है, एक उद्देश्य रहता है कि उनके जीवन की कहानियों को पढ़कर, उनकी टीचिंग्स को पढ़कर उनको हम अपने जीवन में उतारें, यानी कि उनके जीवन से, उनकी टीचिंग से हम बहुत कुछ सीखें। यही बच्चे की माँ चाह रही थी अपने बच्चे को सिखाना कुछ, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स पे आते हैं। Do you think it would have been easy for slaves to join Sangha? क्या उस वक्त स्लेव्स के लिए यानी कि दासों के लिए ये आसान रहा होगा संघ को ज्वाइन करना?
Give reasons for your answer. भाई आपको हाँ लगता है तो क्यों, ना लगता है तो क्यों, जो आपका जो भी आंसर है उसका कारण बताइए। तो देखिए ये बात तो पक्की है कि स्लेव्स के लिए, दासों के लिए ये बहुत ही मुश्किल रहा होगा। क्यों? क्योंकि उनको स्लेव बना के रखा है, उनसे बहुत सारा काम करवाया जाता है सुबह से शाम तक। तो ऑब्वियसली उनके लिए फ्री होना ही एक बड़ी मुश्किल बात हुआ करती थी। ठीक है, तो आंसर देखिए, no it would not have been easy for slaves to join Sangha. दासों के लिए संघ ज्वाइन करना आसान नहीं होता था। क्यों? Because they had to take the permission of their masters to do so. हाँ, क्योंकि संघ का ये एक नियम था कि जिसको भी संघ में शामिल होना है उनको अपने मास्टर यानी कि अपने मालिक से परमिशन लेनी पड़ेगी। ठीक है, अगर मास्टर यस करता है कि हाँ भाई तुम मेरी तरफ से तो आज़ाद हो और संघ में जाके शामिल हो सकते हो, तब वो जा सकते थे, अदरवाइज नहीं। So also the masters would not have given them permission so easily. सही बात है, कोई आदमी स्लेव ही उस टाइम उन लोगों ने इसलिए बना रखा है क्योंकि उन्हें बहुत सारा काम लेना है। अगर वो स्लेव को फ्री कर देंगे तो काम कैसे मिलेगा उनको। ठीक है, तो इसलिए जो मास्टर्स होते थे वो उनको इस तरह की परमिशन कभी देते नहीं थे। तो एक स्लेव के लिए संघ में ज्वाइन होना बहुत ही मुश्किल बात होती थी। ठीक है बच्चों, तो यहाँ हमारे सारे क्वेश्चन आंसर्स डिस्कस हो चुके हैं। I hope आपको समझ में आ गए होंगे। Thanks for watching, bye bye.